Hello children, I hope कि आप लोग सब अच्छे होंगे घर पर और uh, आपने जो एग्ज़ाम दिया अपना एफ ए वन का वो भी आपने अच्छे से दिया होगा और uh, अच्छी मेहनत की होगी आप लोगों ने। तो अब हम अपने आगे का चैप्टर देखेंगे इस वीडियो से, आगे के लेसन्स देखेंगे जिसमें हम फोर्थ चैप्टर जो ले रहे हैं इसका नाम है बिगनिंग ऑफ ह्यूमन लाइफ, कि जो मानव है, जो इंसान है, इनकी शुरुआत जो है मतलब कैसी थी, कैसे हुई। तो मैं रीड करूँगी, एक्सप्लेन करूँगी। तो पहले जिस तरीके से हम पेंसिल रखते थे, पेंसिल ले लेंगे और अंडरलाइन करते जाएंगे जो भी वर्ड्स हमें हार्ड लगेंगे। तो मैं री-, रीड कर रही हूँ और एक्सप्लेन कर रही हूँ अब। There are evidence of prehistoric life of human life tell us about the changes which have come in his life over the years. ठीक है, तो, अ, ये जो कई हमारे पास ऐसी एविडेंस है जिससे हमें पता चलता है कि जो ल-, लोगों के जीवन में चेंज आया सालों से, सालों पहले जो लाइफ थी और आज की लाइफ में जो चेंजेस आए उससे हमें पता चलता है कि किस तरीके के चेंज आए हैं। This process of evolution of man has taken million of years. तो ये जो आज जो मानव, जो इंसान आज का रूप है, ये इंसान की पोजीशन आने में कई लाखों साल लग गए इस प्रोसेस के लिए। We get information about the early life of man by the tool and weapons found. तो जो वेपन्स, जो हथियार, जो टूल मिलते, औजार मिलते हैं, इससे हमें पता चलता है कि अर्ली लाइफ जो थी लोगों की वो मैन की कैसी थी। The, this age has been named as the Stone Age by historians. तो जो इतिहासकार थे उन लोगों ने इस एज को क्या नाम दिया था? स्टोन एज नाम दिया था। This has been further subdivided into three stages, namely, namely Old Stone Age, Hunter and Gatherers, Middle Stone Age, New Stone Age, Farmer Stage. तो इन लोगों ने क्या किया, जो स्टोन एज था इसको थ्री सब डिवाइडेड कर दिया और उसमें इन, इन लोगों ने नाम दे दिया ओल्ड स्टोन एज, जो सबसे पहला जो एज चला ह्यूमन लाइफ का, जिसमें हंटर्स थे, गैदरर्स थे, जो शिकार करते थे, जो लोग चीज़ें इकट्ठा करते थे। फिर मिडल स्टोन एज आया और फिर लास्ट में आया न्यू स्टोन एज, जिसमें फार्मर्स थे। Primitive man was a hunter and the gatherer who hunted animal, fish and birds for food. तो जो प्रिमिटिव मैन मतलब जो सबसे पहले जो ह्यूमन लाइफ का जो स्टेज था ना, जो आदि मानव का उन्हें कहा जाता है, तो वो लोग क्या थे, हंटर थे, गैदरर थे। वो लोग यहाँ से वहाँ हंट करते रहते थे एनिमल्स को, बर्ड्स को, क्यों? कि ताकि वो लोग कुछ खा सके, फूड के उसके लिए वो लोग हंट करते थे। He also use fruit, vegetables, leaves and roots of plant for of that region. तो उस एरिया के वो लोग जो फ्रूट्स होते थे, जो प्लांट्स होते थे, उनकी लीव्स, वेजिटेबल्स, वो सब भी अपने फूड के लिए यूज़ करते थे।
Man gain knowledge and skill as he tried to overcome the difficult in his life. ठीक है, जो मैन है वो उनको एक नॉलेज मिलता है कि ऐसी परिस्थिति में उन्हें क्या करना है। ठीक है, तो जो परिस्थिति जब भी मुसीबत आती है ना, उस मुसीबत में इंसान को कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलता है। तो he explored the different trees and plants. ठीक है, उन्होंने फिर क्या किया, देखा कि डिफरेंट ट्रीज प्लांट्स उन्होंने देखे, उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स किए। He also learn whether the leaves and fruits were edible, medicinal and poisonous. तो उन्होंने ये भी सीखा कि ये जो पत्ते हैं ये खाने योग्य हैं या फिर इनकी दवाइयों में यूज़ कर सकते हैं या फिर ये जहरीले पत्ते हैं। To share this knowledge he develop sign language. और ये सारी नॉलेज शेयर करने के लिए उन्होंने कौन सी लैंग्वेज का यूज़ किया, साइन लैंग्वेज, इशारों से आ, समझ एक दूसरे को समझाने लगे। He move from place to place in search of food and gradually started settling near river as water was essential for survival. और इसलिए वो लोग फिर एक जगह से दूसरी जगह मूव करने लगे फूड के लिए। और वो लोग कहाँ पे उन्होंने अपनी लाइफ सेटल करने लगे, नदी, नदी के किनारे, तालाब के किनारे। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि जीने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है, पानी, वाटर सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए वो अपना सेटलमेंट कहाँ करने लगे, नियर के, रिवर के नियर बाय में। ओके, तो यहाँ पर हम आज का अपना वीडियो रहने देते हैं और नेक्स्ट वीडियो से आगे का चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। I hope कि आप लोग अच्छे से समझ रहे होंगे। ठीक है, तो थैंक यू।